Lets का क्या अर्थ होता है ये आज के इस वीडियो में समझ लेते हैं। Lets का दो तरीके से इस्तेमाल किया जा सकता है। एक तो let का प्लूरल यानी कि बहुवचन होता है Lets, यानी कि एक से ज़्यादा let को हम Lets कहते हैं। और let का अर्थ होता है अनुमति, अनुमान, बाधा, रोक या देरी। तो एक से ज़्यादा अनुमति को, एक से ज़्यादा अनुमानों को, बाधाओं को, रोकों या देरियों को हम Lets कहते हैं। इसके अलावा Lets का इस्तेमाल वर्ब के रूप में भी किया जाता है। तो वर्ब के रूप में let का इस्तेमाल जब हम प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस में ही, she, it या सिंगुलर Third Person के साथ करते हैं तो रूल के अकॉर्डिंग उसके साथ एस लगाते हैं, जिससे Lets कहते हैं। और Lets का अर्थ होता है let करता है या करती है, यानी कि let का मतलब होता है आज्ञा देना, अंदर आने देना, ठेके पर देना, भाड़े पर देना, ठेके पर काम देना, किराए पर देना या पट्टे पर देना। तो Lets का मतलब हुआ कि आज्ञा देता है या देती है, अंदर आने देता है या देती है, ठेके पर देता है या देती है, भाड़े पर देता है या देती है, ठेके पर काम देता है या देती है, किराए पर देता है या देती है, या पट्टे पर देता है या देती है। जैसे कि अगर आप ये कहना चाहें कि वह अपने बेटे को अपना क्रिसमस का उपहार चुनने की अनुमति देती है, तो आप कहेंगे she lets her son select his own Christmas present. या अगर आप ये कहना चाहें कि वह छात्रों को कमरे किराए पर देती है, तो आप कहेंगे she lets out rooms to students. She lets out rooms to students. अब आप ऐसे ही किसी भी वर्ड का मतलब हिंदी और इंग्लिश में यूट्यूब पर सर्च कर सकते हैं, आपको मेरी वीडियो मिल जाएगी जिसमें आप बिना किसी फालतू बकवास के सीधा उस वर्ड का मतलब समझ पाएंगे। तो ऐसी ही वीडियोस को देखते रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें।